So guys T F K R आ गया हूँ एक और न्यू वीडियो के साथ और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम S V I file system को nodemcu के अंदर यूज़ कर सकते हैं। सो, ये S V I file system क्या है? S V I file system एक लाइट वेट Filesystem है nodemcu जैसे microcontrollers के लिए, जिनमें रिसोर्सेज काफ़ी लिमिटेड होते हैं। और S V I file system को यूज़ करके nodemcu flash memory के अंदर डेटा या फिर कोई भी फाइल को रीड, राइट, क्लोज, डिलीट कर सकते हैं। सो एडवांस्ड IoT प्रोजेक्ट में S V I file system काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है क्योंकि Filesystem को यूज़ करके आप कोड्स को सेपरेट फाइल्स में डिवाइड कर सकते हो। सो, अगर आप एक web server बनाते हो तो आपको web server के लिए HTML C S S code को सी प्लस प्लस कोड के साथ एम्बेड करना पड़ता है और ऐसे केस में S P I file system आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है क्योंकि Filesystem को यूज़ करके आप HTML और CSS के लिए अलग सेपरेट फाइल क्रिएट कर सकते हो और आपका कोड काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनाइज रहता है। और अगर आप परमानेंटली कोई भी फाइल फ्लैश मेमोरी के अंदर स्टोर करके रखना चाहते हो तो भी आप स्टोर कर सकते हो। सो S V I file system को यूज़ करने के लिए आपको अपना जो Arduino IDE है उसके अंदर एक प्लगइन इंस्टॉल कर लेना होगा जिसका नाम है E S P eight two six six file system uploader. So इसको इंस्टॉल कर लेने के बाद अगर आप Arduino IDE के अंदर टूल्स के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आपको एक E S P eight two six six sketch data upload नाम का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि अभी यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। सो इंस्टॉलेशन के लिए जो भी स्टेप्स है सब कुछ यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप दिया हुआ है। इस पेज का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा, वहाँ से आप इस पेज पे विजिट कर सकते हो। सो फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे Arduino IDE के अंदर ESP8266 वाला बोर्ड इंस्टॉल करना पड़ेगा। सो मोस्ट प्रोबेबली आपके पास ऑलरेडी इंस्टॉल होगा, अगर नहीं है तो आपको E S P eight two six six board install कर लेना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पे एक फ़ाइल मिल जाएगा जो कि हमें डाउनलोड कर लेना है। सो फर्स्ट वाला फाइल जो है इसको हमें डाउनलोड कर लेना है। सो, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। और थर्ड स्टेप में यहाँ पे Arduino स्केचबुक डायरेक्टरी के अंदर जाना है और वहाँ से टूल्स नाम से एक फ़ोल्डर मिलेगा। अगर फोल्डर नहीं मिलता है तो आपको टूल्स नाम से एक फोल्डर क्रिएट कर लेना है। और टूल्स फोल्डर के अंदर हमारे पास जो डाउनलोडेड फाइल है उसको सिंपली यहाँ पे इस फोल्डर के अंदर एक्सट्रैक्ट करना है। सो फाइल को मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया है और सिंपली यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हेयर कर देते हैं। सो अनपैक हमने यहाँ पे कर दिया है और उसके बाद लास्ट स्टेप जो है restart Arduino IDE। So Arduino IDE restart कर लेने के बाद अगर आप टूल्स के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आपको एक न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाएगा E S P eight two six six sketch data upload. So मतलब यहाँ पे हमारा प्लगइन इंस्टॉल हो चुका है और अभी हम S V I file system को भी यूज़ कर सकते हैं। सो प्लगइन हमारा ऐड हो चुका है और टूल्स के अंदर हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन भी आ चुका है। सो, इसका मतलब ये है कि हम S P I flash file system को यूज़ कर पाएंगे। सो, यहाँ पे मैं एक टेक्स्ट फाइल को nodemcu flash memory के अंदर अपलोड करके आप लोग को रीड करके बताऊंगा। सो, यहाँ पे फाइल अपलोड करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमें एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेना होगा और उसके बाद यहाँ पे हमें जाना होगा स्केच के अंदर और उसके बाद यहाँ पे शो स्केच फोल्डर। सो यहाँ पे स्केच फोल्डर ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे हमें एक फोल्डर क्रिएट करना होगा।
डेटा नाम से। सो इस डेटा फोल्डर के अंदर जो भी हम फाइल रखेंगे या फिर जो भी हम फाइल क्रिएट करेंगे उसको हम प्रोग्राम के थ्रू रीड कर पाएंगे। सो सिंपली यहाँ पे मैं एक न्यू टेक्स्ट फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। सो इस टी फाइल के अंदर जो भी हम लिखेंगे वो टेक्स्ट कंटेंट हम सीरियल मॉनिटर के अंदर रीड कर सकते हैं। सो, यहाँ पे मैंने लिख दिया S P I F F S tutorial subscribe to T F K. So इसको मैं सेव कर लेता हूँ और अभी इस फाइल को हमें फ्लैश मेमोरी के अंदर अपलोड करना है। सो, अपलोड करने के लिए सिंपली जाना होगा टूल्स के अंदर और यहाँ पे जो हमारे पास न्यू ऑप्शन है E S P eight two six six sketch data upload, simply इस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद फाइल अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। सो, यहाँ पे हमारा फाइल अपलोड हो चुका है और अभी इस फाइल को रीड करने के लिए हमें कोड लिखना पड़ेगा। सो, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने कोड प्रिपेयर कर रखा है। सो, सिंपली यहाँ पे हमें जो पाथ नेम है उसको चेंज करना पड़ेगा, जो फाइल नेम है उसको चेंज करना पड़ेगा। सो फाइल नेम था hello dot T X T. So simply बस इसको चेंज करने के बाद ही आप इसको अपलोड कर सकते हो। सो इसको मैं सिंपली यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। सो कोड यहाँ पे अपलोड हो चुका है और चलते हैं सीरियल मॉनिटर के अंदर। और सीरियल मॉनिटर के अंदर आके आपको यहाँ पे nodemcu को एक बार रीसेट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो file content S P I F F S tutorial subscribe to T F K. So हमारा जो भी यहाँ पे टेक्स्ट कंटेंट था वो यहाँ पे हमें सीरियल मॉनिटर के अंदर मिल रहा है। सो, अभी कोड को थोड़ा सा समझ लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक Filesystem डॉट एच नाम का इंक्लूड स्टेटमेंट ऐड किया है और उसके बाद यहाँ पे वॉइड सेटअप के अंदर डिबगिंग के लिए मैंने बॉड रेट eleven hundred five two zero zero रखा है और उसके बाद यहाँ पे S P I F F S dot begin नाम का एक मेथड है जो कि Filesystem को इनिशियलाइज करता है। सो, यहाँ पे अगर Filesystem इनिशियलाइज नहीं हो पाता है तो हमें ये वाला मैसेज शो करेगा सीरियल मॉनिटर के अंदर। और उसके बाद यहाँ पे मैंने S P I F F S dot open नाम का एक मेथड यूज़ किया है जो कि फाइल को ओपन करने के लिए यूज़ होता है। और ये दो पैरामीटर लेता है, एक तो है फाइल का नाम और, और एक है मोड। सो ये मोड जो है ये रीड करने के लिए अलग होता है, राइट करने के लिए अलग होता है। सो यहाँ पे हम रीड कर रहे हैं तो रीड करने के लिए आर मोड यूज़ होता है। सो अलग अलग मोड्स है। सो डिस्क्रिप्शन पे मैं एक लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आपको Filesystem से रिलेटेड जो भी मेथड्स है और जो भी मोड्स है वो सब कुछ आपको वहाँ पे मिल जाएगा। वहाँ से आप वो सब देख के काफ़ी इजीली समझ सकते हो। सो फाइल को ओपन करने के बाद यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर दिया है और अगर यहाँ पे फाइल नहीं मिलता है तो हमें fail to open file for reading message show करेगा सीरियल मॉनिटर के अंदर और उसके बाद रिटर्न कर देगा। और नीचे वाइल लूप के अंदर यहाँ पे फाइल अगर अवेलेबल रहता है तो हम फाइल को रीड कर रहे हैं सीरियल डॉट राइट, उसके बाद फाइल डॉट रीड नाम का एक मेथड हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं जो कि फाइल को रीड करने के लिए यूज़ हो रहा है। सो यहाँ पे हमने फाइल को रीड कर लिया और उसके बाद सिंपली फाइल डॉट क्लोज नाम का यहाँ पे मेथड हमने यूज़ किया है जो कि फाइल को क्लोज करता है। और उसके बाद वॉइड लूप के अंदर यहाँ पे हम कुछ भी यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि हम एक ही बार फाइल को यहाँ पे रीड कर रहे हैं। सो यही था कोड, काफ़ी सिंपल है फाइल रीड करने के लिए और हमारा फाइल यहाँ पे रीड भी हो रहा है सीरियल मॉनिटर के अंदर। सो यही था इस वीडियो में। अगर आपको थोड़ा सा भी सीखने को मिला तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट कर सकते हो नीचे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, have a good day.